नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल फर्स्ट इन्वेस्टमेंट पे। मैं हूं आपका मेंटोर shivansh bhasin। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कल कौन से स्टॉक्स पे ट्रेड लेना है, प्लस निफ्टी बैंक निफ्टी का क्या सिनेरियो रह सकता है। तो ये वीडियो मैं थोड़ी जल्दी में अपलोड कर रहा हूँ, तो आप लोगों को अभी लेवल्स और मेरा फेस भी नहीं दिख रहा होगा। सो जो भी लेवल्स होंगे इस पर्टिकुलर फाइव स्टॉक्स के मैं Telegram Channel पे अपलोड कर दूंगा, बारह बजे तक मैं अपलोड कर दूंगा और वहाँ से आप लोग स्टॉक्स को देख सकते हैं। ठीक है, मैं अभी यहाँ पर आप लोगों को एनालिसिस समझा रहा हूँ जिसके बेसिस पे आप लोगों को अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी मैं हम ये ट्रेड क्यों सजेस्ट कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने फर्स्ट स्टॉक जो ओपन करा हुआ है that is Alembic pharma. Alembic pharma में आप देख सकते हैं डिमांड एंड सप्लाई जोन का बहुत अच्छे से रोल प्ले कर रहा है। ठीक है, सो यहाँ पर हम लोग एक अच्छे से बाय में जा सकते हैं। आप देख सकते हैं एक शार्प फॉल हमें अब सप्लाई जोन में देखने को मिला, स्टॉक नीचे आया एंड अगेन उसने अप मूव करी, दोबारा नीचे आया, एक डबल बॉटम टाइप सिनेरियो बनाया और एक अच्छी कैंडल के साथ अप मूव दे रहा है। ठीक है, तो हम डेफिनेटली यहाँ पर एक बाय सेटअप को जनरेट कर सकते हैं। मैं लेवल्स आपको बता दूंगा कि किस लेवल पे बाय करना है, क्या टारगेट एंड क्या स्टॉप लॉस होगा intraday के लिए। ठीक है, अगर कल ये इसके ऊपर क्लोजिंग दे देता है, अ, नाइन एट्टी के ऊपर, तो शायद हमारे लिए ये स्विंग ट्रेड भी बन सकता है, जो कि मैं आप लोगों को Telegram Channel पे ही लाइव मार्केट पे बता दूंगा। ठीक है, तो वहां पर आप लोग एक्टिव रहिएगा। Our next stock is Vedanta. Vedanta पे मैं सेल करने की अभी सलाह दे रहा हूं आप लोगों को। Yes, trend is very positive, अभी ट्रेंड बहुत अच्छा है, बट शायद हैवी, अ, हायर लेवल से हम लोग थोड़ा सा एक रिट्रेसमेंट देखें। ठीक है, मुझे नहीं लगता कि वो रिट्रेसमेंट यहाँ तक भी आएगा, बट कल एक अगर फॉल मिलता है तो उस पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि प्रॉफिट टेकिंग कर लीजिए, होल्ड में मत लेकर जाना। ठीक है, सो आप यहाँ पर खुद ही देख सकते हैं कि एक डबल टॉप टाइप सिनेरियो हमें यहाँ पर देखने को मिला एंड इसके बाद यस आप यहाँ देख रहे हैं, let me change the colour as well, तो आप लोगों को और क्लियरली दिख जाएगा। यस, आप देख सकते हैं एक डबल टॉप टाइप सिनेरियो देखने को मिला, उसके बाद एक इनडिसाइसिव कैंडल एंड एक फॉल। ठीक है, लेवल्स आपको बता दी जाएंगे कब आपको शॉर्ट करना है। Our next stock is Eris life science. ये वाला पर्टिकुलर स्टॉक अगर इस लेवल से रिकवर करना स्टार्ट करता है तो ये लॉन्ग टर्म के लिए भी आपका स्टॉक अच्छा हो सकता है। ठीक है, डेफिनेटली स्टॉक अभी हायर लेवल्स पे है, बट तब भी मैं सजेस्ट करूंगा कि आप बाय कर सकते हैं। Let's see, देखिए ये जो एक, अ, रेजिस्टेंस था जो कि ये सप्लाई जोन का काम करता था, फर्स्ट टाइम नीचे आया, सेकंड टाइम नीचे आया, थर्ड टाइम नीचे आया एंड फोर्थ टाइम आया। इवेंचुअली उसने जब ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट बहुत अच्छा सा ब्रेकआउट दिया, उसके बाद what we seen, आप देख सकते हैं एग्जैक्ट इसी सप्लाई जोन को इसने डिमांड जोन बनाया, आप देख सकते हैं, एंड उसके बाद दोबारा ऊपर गया एंड फिर से ये इस डिमांड जोन पे एंटर कर रहा है। तो मैं आप लोगों को बहुत बार बता चुका हूं कि फर्स्ट टाइम भी बाय कर सकते हैं एंड सेकंड टाइम भी हम लोग बाय करके चल सकते हैं। यस, तो अगर इस ये फाइव एट्टी की या फाइव एट्टी वन के ऊपर जाता है, हम लोग कल इस पर बाय इनिशिएट कर सकते हैं और अच्छे लेवल्स में और परफेक्ट फाइंड करके आप लोगों को Telegram Channel पे बता दूंगा। ठीक है, our next stock is Biocon.
बायोकॉन को देखते हैं। सी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एग्जैक्ट बायोकॉन ने भी अपने सपोर्ट से ही एक अच्छी अप मूव दी। एक तीन या चार दिन की अच्छी अप मूव देने के बाद ऊपर से हम लोगों ने एक सेलिंग प्रेशर देखा। सेलिंग प्रेशर देखने के बाद वो फॉल नहीं करा, वहां पर दोबारा एक राउंडिंग बॉटम बना के एक रिकवरी आ रही है। और जिस लेवल से इसने अप मूव दी थी, जो क्लोजिंग कैंडल है, अगर इस पर्टिकुलर लेवल के ऊपर चले जाता मतलब four zero nine four zero nine point five के ऊपर, तो डेफिनेटली एक अच्छी बाइंग हम लोगों को देखने को इस पर्टिकुलर लेवल के अंदर भी मिल सकती है, ठीक है। And our last stock is Laurus Lab. ये वाला स्टॉक भी मैं आप लोगों को बहुत बार बता चुका हूँ, तो अभी कुछ वीडियोस में भी मैंने बता रखा था, ठीक है। यस, आप देख सकते हैं multiple resistance, multiple resistance breakout होने के बाद first time retest up move, second time base बना के रीटेस्ट अप मूव। सो अगर ये इसने अपने प्रीवियस हाई को ब्रेक करता है तो एक अच्छी मूवमेंट इसके अंदर भी हमें देखने को मिल सकती है। तो इस पर्टिकुलर स्टॉक को भी वॉच लिस्ट के अंदर डेफिनेटली ऐड करके रखेगा। ये पांच स्टॉक्स तो मैंने बता दिए। अगर आप लोगों को दो स्टॉक्स और जानने हैं जो भी हम लोग intraday में ट्रेड कर सकते हैं कल, या फिर स्विंग trading के लिए हो सकते हैं वीकली बेसिस पे, तो INSTAGRAM पे हम लोग डेली अपलोड करते हैं, अराउंड ग्यारह बजे तक हम लोग अपलोड कर देते हैं INSTAGRAM पे दो स्टॉक्स भी। एंड वहां पर हम लोगों ने गाइस प्राइस एक्शन बेसिक का कंसेप्ट को स्टार्ट करा है, जहां पर मैं प्राइस एक्शन के बेसिक के बारे में आप लोगों को बताता हूं। तो हमें आप INSTAGRAM पे भी फॉलो कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा। एक अच्छी बात और आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूंगा, हमारा जो trading सेटअप है वो अच्छे तरीके से तैयार होने वाला है। मतलब विद इन थर्सडे तक, थर्सडे से पहले पहले हमारे पास हमारा trading सेटअप होगा। सारी specifications extra to extra specifications के साथ मिला है हमें। बताऊंगा भी क्या प्राइस है, सारा कुछ आप लोगों के साथ यूट्यूब पे शेयर करा जाएगा। तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड। हम लोग बात कर लेते हैं निफ्टी एंड बैंक निफ्टी की। सबसे पहले निफ्टी की बात करते हैं, सॉरी बैंक निफ्टी की बात करते हैं। सो पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम ओपन करना चाहूंगा। एंड यस, यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लियरली ये पूरा जोन मैंने शेयर भी करा था कल, हमारी सप्लाई एंड डिमांड जोन पे प्रैक्टिस थी। तो आप यहाँ देख सकते हैं फर्स्ट टाइम सी सबसे ऊपर तो एक सबसे बड़ा सप्लाई जोन है एंड नीचे एक डिमांड जोन है। अब बीच की बात करते हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हैं this is the supply zone, this is the supply zone, multiple supply zone था। उसके बाद क्या हुआ, जब इसने सप्लाई को ब्रेक करा, आप यहां देख सकते हैं इसने सप्लाई को ब्रेक करा, ऊपर गया, नीचे आया, फर्स्ट टाइम रीटेस्ट करा एंड अगेन वो ऊपर गया एंड नीचे आके फिर रीटेस्ट करके ऊपर जा रहा है। तो डेफिनेटली जब तक ये इसके नीचे क्लोजिंग नहीं देता, हमारे लिए यहां पर एक बाय सेटअप जनरेट है, ठीक है। इसके नीचे भी मैं शॉर्ट करने की सलाह अभी नहीं दूंगा, बता देता हूं मैं, लॉजिक भी बता देता हूं इसका। से जब तक इसके नीचे नहीं जाता तब तक मैं शॉर्ट नहीं करूंगा। जैसे इसके नीचे गया, रीटेस्ट मिला, शॉर्ट कर दो, दिस इज आवर टारगेट, ठीक है। तो अभी हमारे लिए बाय है डेफिनेटली। अगर ऊपर अगर इसी लेवल पे खुल के ऊपर जा रहा होता है तो आप 36,150 के ऊपर एक बाय इनिशिएट कर सकते हैं, जो हमारा प्रीवियस हाई था वो हमारा टारगेट बन सकता है। बट अगर इसके नीचे जाता है और रीटेस्ट करके फिर नीचे जाता है तो हम लोग शॉर्ट भी कर सकते हैं। निफ्टी की बात करते हैं।
निफ्टी भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। सी निफ्टी में भी सेम टाइप ऑफ सिनेरियो है, एक हायर साइड में सप्लाई जोन, एक लोअर साइड में डिमांड जोन, इन बिटवीन ये पहले सप्लाई जोन का काम करता था, जब ब्रेक करा तो मल्टीपल बार हम लोग रीटेस्ट देख रहे हैं, अभी उसी के ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो अगर ये इस लेवल को ब्रेक करेगा दैट इज 15,090 को ब्रेक करता है, 15,090 लेवल याद रखेगा क्लोजिंग बेसिस पे, 5 मिनट के क्लोजिंग बेसिस पे। So you can go for a trade as well. और अगर यहाँ इस लेवल से ऊपर खुलता है दैट इज 15,180 के ऊपर जाता है, तो आप लोग एक बाय सेटअप भी इनिशिएट करके चल सकते हैं, ठीक है। तो भी जो लाइव मार्केट पे अपडेट्स होते हैं वो डेफिनेटली मैं टेलीग्राम पे अब आप लोगों के साथ स्टार्ट कर दिया प्रोवाइड कराना, तो नीचे डिस्क्रिप्शन पे आपको मल्टीपल लिंक्स मिल जाएंगे। अगर आप लोग अकाउंट ओपन करवाना चाहते हैं, येस, उसके लिए भी मैं एक बहुत डेडिकेटेड वीडियो लेकर आ रहा हूँ एक ऐप के ऊपर, जहां पर आप लोग अपना अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। मैं कल अपलोड कर दूंगा आप लोगों के लिए। नीचे डिस्क्रिप्शन पे आप हमें INSTAGRAM पे फॉलो करिए, जहां पर आपको लर्निंग के लिए और कंसेप्ट्स मिलेंगे और 2 स्टॉक्स एक्स्ट्रा और मिल सकते हैं। प्लस आप हमें टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं for a live market intraday trades. So मैं इसी के साथ एंड करता हूं इस वीडियो को। हम मिलते हैं कल की वीडियो पे। मैं shivansh bhasin साइनिंग ऑफ।